डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम अपवर्तन के नियमों को समझेंगे। कई बार एग्जाम के अंदर अपवर्तन के नियमों के बारे में पूछ लिया जाता है। तो अपवर्तन के दो नियम हैं, अपवर्तन का प्रथम नियम और अपवर्तन का द्वितीय नियम। ठीक है, अब ये अपवर्तन के जो नियम है इसको समझने से पहले अपन एक बार थोड़ी सी अपवर्तन की परिभाषा को दोबारा देख लेते हैं कि अपवर्तन किसे कहते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने पथ से, पथ यानी कि रास्ते से विचलित हो जाती है या मुड़ जाती है, ठीक है, या फिर दिशा बदल जाती है, कोई भी एक शब्द यूज कर सकते हो आप। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाती है, इसे प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ये तो प्रकाश के अपवर्तन की सरल सी परिभाषा है। अब देखिए, यहाँ एक प्रयोग हमने कांच के स्लेब के बारे में पढ़ा था। हवा एक माध्यम है जो कि विरल माध्यम है, कांच एक माध्यम है जो कि सघन माध्यम है। हवा में कण दूर दूर होते हैं तो विरल माध्यम हो गया, कांच में कण पास पास में होते हैं तो ये सघन माध्यम हो गया। और ये प्रकाश की कोई किरण है, आने वाली किरण को कहते हैं आपतित किरण। जब ये प्रकाश की आपतित किरण एक माध्यम यानी कि हवा से दूसरे माध्यम यानी कि कांच में प्रवेश करती है तो ये जानी तो चाहिए थी सीधी ऐसे, परंतु ये अपने पथ से, अपने रास्ते से विचलित हो जाती है, मुड़ जाती है। और यहाँ पर ये जो हवा माध्यम है विरल माध्यम और दूसरा कांच माध्यम है सघन माध्यम, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तो वह अभिलंब की ओर झुक जाती है। ठीक है, ये अभिलंब है इधर, क्लियर। और यहाँ पर ये जो अभिलंब है, आने वाली किरण, आपतित किरण और अभिलंब के बीच में जो कोण बनता है, ये कोण, ये कोण आई कहलाता है आपतन कोण। इसी प्रकार से अभिलंब और जो अपवर्तित किरण है, अपवर्तन के पश्चात जो किरण निकलेगी इसे अपन अपवर्तित किरण कहेंगे। तो अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच में जो कोण बनता है आर, उसे अपन अपवर्तन कोण कहते हैं। क्लियर, ये बातें अपन ने समझ ली थी पहले भी, एक बार दोबारा देख ली, क्योंकि अपवर्तन के नियम को समझने से पहले अपन को कोण आई यानी कि आपतन कोण और कोण आर यानी कि परावर्तन कोण के बारे में थोड़ा समझना जरूरी था। चलिए अब आते हैं अपवर्तन के नियमों में पहला नियम। पहला नियम जो है वो यहां से शुरू होता है कि अपवर्तन के दौरान आपतित किरण, आपतित किरण कौन सी, जैसे कांच की स्लेब बनाई है, इसमें आने वाली किरण ये किरण, ठीक है, आपतित किरण, अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण कौन सी, अभिलंब के बाद में ये जो इस प्रकार से अपवर्तन के पश्चात में अभिलंब की तरफ झुक जाती है, इधर मुड़ जाती है, ठीक है, ये अपवर्तित किरण एवं अभिलंब, ये रहा अभिलंब। आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं।
यह है अपवर्तन का प्रथम नियम है। बहुत सिंपल सा है। अपवर्तन का प्रथम नियम क्या है? जब आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीन चीजें होगी, तीनों एक ही तल में होते हैं, तो यह अपवर्तन का प्रथम नियम कहलाता है। ठीक है, आगे देखिए क्या लिखा है, यह अपवर्तन का प्रथम नियम है। चलिए ये तो बात हुई अपनी प्रथम नियम की। अब अपन बात करते हैं अपवर्तन का जो दूसरा नियम है उसके बारे में। अपवर्तन में आपतन कोण आई, अभी पढ़ा था अपन ने, जैसे मान लीजिए कांच की स्लेब बनी है, ठीक है, यह आपतित किरण थी, ये अपने अभिलंब डाल दिया था यहाँ पर, तो ये आपतित किरण अभिलंब के बीच में जो कोण आई बनता है, ये कोण आई, ठीक है, ये वाला कोण आई की जया वह अपवर्तन कोण आर की जया। अपवर्तन कोण कौन सा, ये जो किरण निकलेगी बाहर अपवर्तन के पश्चात अभिलंब के साथ जो कोण आती है आर, ये ये कोण आई आपतन कोण और ये कोण आर अपवर्तन कोण, ठीक है। इन दोनों के अनुपात, इन दोनों का अनुपात यानी कि जैसे मान लीजिए यहाँ ये कांच की स्लेब है और इसमें आपतन कोण जो है, आपतन कोण का मान यहाँ सपोज कीजिए 30 डिग्री है, ठीक है, और ये अपवर्तन कोण का मान जो है ये 20 डिग्री हो गया। क्लियर। तो इन दोनों का अनुपात, इन दोनों का अनुपात कैसे लिखेंगे अपन, साइन आई, साइन आई यानी कि साइन जो है उसमें आई का मान आपतन कोण का मान कितना है उसको भाग देंगे साइन आर यानी कि अपवर्तन कोण का मान कितना है उससे अपन डिवाइड करेंगे। और ये साइन कोस थीटा ये जो होते हैं अपने साइन कोस टेन, ठीक है, इसके लिए एक सारणी है, वो सारणी आप गणित विषय में पढ़ोगे तो वहां से उसका मान लेके आएंगे कि साइन तीस का मान कितना होता है, साइन ठीक है बीस का मान कितना होता है, जैसे यहाँ साठ है, ये पैंतालीस है, तो इनके मान है वो सारे फिक्स होते हैं। तो अपन इसको डिवाइड करेंगे तो उसका एक नियतांक आएगा, नियतांक यानी कि एक निश्चित मान होगा, फिक्स मान होगा, वो बदलता नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे मान लीजिए अपन एक माध्यम ले रहे हैं हवा, तो हवा के अपने अभिलंब के साथ में जितने डिग्री पर कोण बनाया है, दूसरा माध्यम है कांच, कांच के साथ में जो अपवर्तन का कोण बनेगा, हवा के साथ में आपतन कोण और कांच के साथ में जो अपवर्तन कोण है उसका मान हमेशा नियतांक होता है, फिक्स होता है, ठीक है, ये नियत रहता है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर ये देखा कि किस प्रकार से यहाँ पर कोण आई और कोण आर का मान है नियतांक होता है। चलिए फिर अपन आगे देखते हैं। अब देखिए अपन आगे इसमें बात करें, ये यही बता रहा है कि यह अपवर्तन का दूसरा नियम है और इसे स्नेल का नियम कहते हैं। अपवर्तन का दूसरा नियम क्या है? आपतन कोण आई की जया, जया यहां पर यह साइन से लिया गया है, ठीक है ना, साइन जैसे साइन तीस का मान है, ठीक है, साइन पैंतालीस का मान है, साइन साठ का मान है। अब ये तो मान अलग अलग हो सकता है, जैसे मान लीजिए ये कांच की स्लेब है और यहाँ वायु से प्रकाश की किरण आ रही है, और ये अभिलंब है। तो ये कोण तो आई जो है ये तो अलग अलग हो सकता है। अपन किरण यहाँ से डालेंगे तो इसका मान जो है वो कम होगा, बीस डिग्री होगा। यहाँ से डालेंगे तो जैसे पैंतालीस डिग्री हो जाएगा, यहाँ से डालेंगे जैसे साठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो इसका मान जो है वो अलग अलग हो सकता है, ठीक। परंतु जो ही ये कांच में प्रवेश करेगी उसका मान जो है वो भी बदलेगा अपवर्तन के बाद में, कोण आर का मान, ठीक है ना, ये भी बदलता है। परंतु ये फिक्स इसलिए है कि अगर यहाँ पर कोण तीस है और अगला माध्यम कांच ही है, यहाँ वायु है, तो यहाँ पर तीस के लिए हमेशा जो आर का मान है वो तीस से कम ही आएगा। कम क्यों आएगा? क्योंकि ये किरण अभिलंब की ओर झुक जाती है, ठीक है। और वो भी फिक्स होता है, कितना आता है वो हर बार हर माध्यम के लिए नियतांक है। नियतांक मतलब एक, एक प्रकार से फिक्स होता है, निश्चित होता है, उतना ही होता है हमेशा, ठीक है। तो ये कहने का मतलब ये है कि अपवर्तन में आपतन कोण आई की जया और अपवर्तन कोण आर की जया का अनुपात जो है वो स्थिर रहता है, नियतांक रहता है। इसे ही अपवर्तन का दूसरा नियम कहते हैं और इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम और स्नेल का नियम। इसको जरूर आप अंडरलाइन कर लीजिएगा, बार बार इसको रिपीट कीजिएगा। स्नेल का नियम क्या है? अपवर्तन का दूसरा नियम है जिसमें आपतन कोण आई की जया अपवर्तन कोण आर की जया का अनुपात निश्चित रहता है, नियतांक रहता है। इसे ही अपवर्तन का दूसरा नियम कहते हैं। अब अपन थोड़ी सी माध्यम के बारे में विस्तार से बात करेंगे। इसे माध्यम दो का माध्यम एक के सापेक्ष अपवर्तनांक म्यू, देखो ये जो सिंबल है ना, ये यू की तरह है ऐसे ना, यहाँ इधर भी इसमें ऐसे लगा रखा है, ये दिख रहा है आपको ये सिंबल, ये इधर वाला ऐसे ही है, इसे म्यू कहते हैं। क्या कहते हैं? आधा मैं और यू, म्यू, ठीक। म्यू टू वन, ये इक्कीस नहीं है, कहीं आप सोचो कि ट्वेंटी वन इक्कीस है, इसे अपन टू और वन कहेंगे। टू का मतलब क्या है? दूसरा माध्यम, और वन का मतलब क्या है? पहला माध्यम। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कांच की स्लेब थी नहीं है, कांच की स्लेब में यहाँ प्रकाश की किरण जो आपतित किरण आती है वो क्या था? वायु, वायु था नहीं यहाँ पर, हवा या वायु एक ही बात है, ठीक है। दूसरा क्या था यहाँ पर माध्यम? कांच। तो कहने का मतलब यहाँ पर जो टू है, टू तो दूसरा माध्यम है कांच, और वन क्या है? वन पहला माध्यम है वायु, जिसमें आपतित किरण प्रवेश करती है वो तो पहला माध्यम हो जाएगा, और जिसमें अपवर्तित किरण जहां से गुजरती है वो दूसरा माध्यम हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर इसको लिखते हैं mu two one, two one यानी कि दूसरा माध्यम और वन यानी कि प्रथम माध्यम, ठीक है। Sine I upon sine R का मान जो है वो म्यू टू वन, ये इसे अपन अपवर्तनांक कहते हैं। क्लियर। तो अपवर्तनांक की परिभाषा भी बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछी गई कि अपवर्तनांक क्या है, तो आपको लिखना है कि माध्यम दो का माध्यम एक के सापेक्ष, माध्यम दो और माध्यम एक के सापेक्ष जो अनुपात है उसे ही अपवर्तनांक कहते हैं। माध्यम दो ये नीचे वाला है, क्योंकि अपवर्तन कोण जो होगा ना वो माध्यम दो में ही होगा, और ये आपतन कोण माध्यम एक में होगा। इन दोनों का अनुपात, अनुपात मतलब बटा में, इसको अपन बटा में लिखते हैं ना, साइन आई बटा साइन आर, ठीक है, ये अनुपात ही होता है, इसे अपन अनुपात मानते हैं, अनुपात कहते हैं इसको। तो ये माध्यम दो का, ये रहा माध्यम दो, और ये माध्यम एक, ये रहा माध्यम एक का अनुपात क्या कहलाता है? सापेक्ष अपवर्तनांक कहलाता है, ठीक है। अब देखो आगे एक परिभाषा और आती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछी गई है। वो परिभाषा है निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या है। निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या है?
समझिएगा पहले इस चीज को। यदि प्रकाश निर्वात से किसी माध्यम में प्रवेश करती है, देखो अभी अपन ने जो कांच की स्लेब वाला प्रयोग अपन ने दो तीन बार इसको बताया है कि वायु से कांच में प्रकाश की किरण प्रवेश करती है, ये बाहर ऊपर वायु है और यहाँ पर ये कांच है, ठीक है, तो वायु से कांच में प्रवेश करती है, परंतु यहाँ पर ये प्रकाश की किरण निर्वात में हो, सूर्य का प्रकाश जो पृथ्वी तक पहुंचता है ना, तो अंतरिक्ष में वहां निर्वात है, तो वो जो प्रकाश की निर्वात से हवा में आती है या निर्वात से किसी कांच में आती है या पानी में आती है, तो जो प्रकाश की किरण का पहला जो माध्यम है, पहला माध्यम क्या हो गया, निर्वात होता है। क्लियर, समझिएगा ध्यान से, पहला माध्यम क्या है, निर्वात है, ठीक है। दूसरा माध्यम कुछ भी हो सकता है, हवा हो सकती है, पानी हो सकता है। यदि प्रकाश निर्वात से किसी माध्यम में प्रवेश करता है तो उस माध्यम के निर्वात के सापेक्ष, यानी वो माध्यम कौन सा, दूसरा माध्यम, वायु, कांच, पानी, ठीक है, निर्वात के सापेक्ष, निर्वात के सापेक्ष मतलब निर्वात के अनुपात में, भाई निर्वात क्या है, माध्यम एक और माध्यम दो, वायु, पानी, कांच, कुछ भी हो सकता है। सापेक्ष का मतलब यहां अनुपात ही है, ठीक है। अपवर्तनांक को क्या कहते हैं, निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। यदि पहला माध्यम क्या है, निर्वात है, और दूसरा माध्यम कोई माध्यम हो सकता है, हवा, ठीक है, पानी, कांच, तो इन दोनों का अनुपात क्या कहलाता है, निरपेक्ष अपवर्तनांक कहलाता है। क्लियर, ये परिभाषा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको इस प्रकार से ले सकते हो, प्रकाश का निर्वात में वेग, यहां क्या कर लिखते हैं अपन, प्रकाश का निर्वात में वेग और प्रकाश का माध्यम में वेग, तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा निरपेक्ष अपवर्तनांक, ठीक है। अब आगे देखो, इसी प्रकार किसी माध्यम के हवा के सापेक्ष, देखो मैंने यहां माध्यम ले लिया, पहला माध्यम हवा ले ली, और प्रकाश का कोई माध्यम ले लिया, दूसरा कोई भी माध्यम हो सकता है, पानी हो सकता है, कांच हो सकता है, ग्लिसरीन हो सकता है, हीरा हो सकता है, ठीक है, दूसरा कोई माध्यम हो सकता है, केरोसिन तेल हो सकता है। तो इस प्रकार से यहां पर प्रकाश का हवा में वेग, तो वेग क्या है यहां पर we one, पहला वेग है ना, पहला माध्यम का अपन we one लिख दिया, वन पहले माध्यम का वेग, प्रकाश का माध्यम में वेग, दूसरा माध्यम, ठीक है, कांच है और पानी है, जो भी है, तो ये दूसरा हो गया दूसरा माध्यम, तो we to लिख दिया। वेग का मतलब वेग, वी का मतलब क्या है यहाँ पर, वी का मतलब वेग है, तो पहले माध्यम का वेग और यहाँ पर दूसरे माध्यम का वेग, इन दोनों का अनुपात ही क्या कहलाता है यहाँ पर अपना ये म्यू टू वन कहलाएगा। अब अपन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो टू को पहले लिखते हैं अपन, यानी नीचे वाले माध्यम को अपन पहले लिखते हैं और फिर उसके बाद ऊपर वाले माध्यम को बाद में लिखते हैं, ठीक है, एक नंबर को। अब यहां देखो प्रकाश का हवा में वेग, हवा को बोलते हैं एयर, और प्रकाश का पानी में वेग, पानी को अंग्रेजी में बोलते हैं वाटर। तो पहले क्या लिखेंगे अपन, पानी का वेग लिखेंगे, पानी यानी कि वाटर डब्लू, तो लिख दिया म्यू डब्लू। दूसरा क्या, प्रकाश का हवा में वेग, हवा यानी कि एयर, तो ए बाद में लिखेंगे अपन, ठीक है, एयर, तो डब्लू ए का मतलब यहां पर क्या है, म्यू का मतलब तो अपवर्तनांक है, म्यू का मतलब क्या है, अपवर्तनांक, ठीक है, किसका किसका अपवर्तनांक है, डब्लू और ए का, ठीक है।
डब्लू जो है, डब्लू मतलब पानी का हवा के सापेक्ष, एयर मतलब हवा, वायु के सापेक्ष, पानी का एयर के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या लिखेंगे अपन? हवा में प्रकाश का वेग और पानी में प्रकाश का वेग, यानी कि वेग है वो एयर में कितना है बटा वेग है वो वाटर में कितना है। इन दोनों का अनुपात जो आएगा, जो रेशियो आएगा, वो इसका अपवर्तनांक कहलाएगा। क्लियर? म्यू कहलाएगा। कोई दिक्कत नहीं यहां तक। अब देखो ये सभी का फिक्स कर रखा है, इसको सबको मापा हुआ है, वैज्ञानिकों ने प्रयोग करके सबको नाप लिया कि हवा से जब प्रकाश की किरण कांच में जाती है तो उसका अपवर्तनांक कितना होगा, जब ग्लिसरीन में जाएगी तो कितना होगा, तारपीन में जाएगी कितना होगा, हीरे में जाएगी कितना होगा, कांच में जाएगी कितना होगा, सबको नाप रखा है। ठीक है, तो उसको अपन देखो किस प्रकार से अपने एक इंडेक्स बनाते हैं, एक सारणी बनाते हैं। अपवर्तनांक एक सारणी है। अपवर्तनांक माध्यम की प्रकृति। अब देखो ये अपवर्तनांक किस किस पे निर्भर करता है, यहां से भी क्वेश्चन बनता है कि अपवर्तनांक किस किस पे निर्भर करता है। याद रखिएगा तीन पॉइंट है, तीन पॉइंटों पे निर्भर करता है। एक तो प्रकाश की प्रकृति, कि प्रकाश की प्रकृति कैसी है, ठीक है। दूसरा घनत्व है, घनत्व यहां पर घनत्व लिया गया है, किसी वो जो माध्यम ले रहे हैं ना माध्यम, उस माध्यम का घनत्व कितना है, ठीक है। तीसरा है प्रकाश के रंग, प्रकाश का जो रंग है वो यानी कि प्रकाश में सात रंग होते हैं, मुख्यतः रूप से सात रंग माने गए हैं, और सातों रंगों की जो तरंग दैर्ध्य है वो अलग अलग होती है, तो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। जैसे मान लीजिए अपन बात करें तरंग दैर्ध्य क्या है, तो देखो उसको समझने के लिए मैं यहाँ पर एक चित्र बनाता हूं। इस प्रकार से मान लीजिएगा लाइन खींच दी मैंने, और ये एक रेखा तरंग के रूप में ऐसे ऐसे गति करती है, ठीक है ना, देखा होगा ना आपने इस प्रकार से ये तरंग है, तरंग ऐसे गति करती है। तो यहाँ पर जो प्रकाश के सात रंग है, वॉयलेट कलर बैंगनी, ठीक है, V I B G Y O R, ये सात रंग हैं। कौन कौन से? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, लाल। तो इसमें वॉयलेट कलर की तरंग दैर्ध्य है, तरंग दैर्ध्य किसे कहते हैं? यहाँ, यहां से लेकर के जो एक चक्र इसने पूरा किया साइकिल यहां तक, ये इसका एक तरंग दैर्ध्य हो गया, ठीक है। ये जो लेंथ है, इस लेंथ के ऊपर मापते हैं किससे? लेमडा से। किससे मापते हैं? लेमडा से मापते हैं, ठीक। लेमडा इसका सिंबल होता है, नैनोमीटर में मापते हैं इसको। वैसे मापन इकाई क्या है? नैनोमीटर या एंगस्ट्रॉन्ग भी माप लेते हैं, ठीक है। जैसे मीटर होता है ना अपने मीटर, वैसे यहाँ पर नैनोमीटर यूज करते हैं, परंतु इसको अपन लेमडा से इंडिकेट करते हैं तरंग दैर्ध्य को। तरंग दैर्ध्य का प्रतीक चिन्ह क्या है? लेमडा। तो यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, यहां से यहाँ की दूरी माप लीजिए आप, ठीक है, एक साइकिल इसने पूरा कर लिया यहां से यहां तक। तो ये जो तरंग दैर्ध्य है, बैंगनी जो रंग है, वॉयलेट जो कलर है, वॉयलेट यानी कि बैंगनी रंग, उसकी तरंग दैर्ध्य कम होती है। जो जो इधर बढ़ेंगे तरंग दैर्ध्य बढ़ती जाती है। देखो इस प्रकार से जो लाल रंग है उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा हो जाएगी, रेड कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है। क्लियर? यानी कि बैंगनी कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है और लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है। अपवर्तनांक इसका उल्टा होता है, बैंगनी कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे कम है, इसका अपवर्तनांक ज्यादा है, जबकि लाल रंग की तरंग दैर्ध्य ज्यादा है, इसलिए इसका अपवर्तनांक कम होता है। ठीक है, उल्टा कर दीजिएगा। अब देखो आगे समझते हैं अपन इस चीज को।
आगे आ रहा है कि बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। क्यों भाई? क्योंकि बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है, इसलिए अपवर्तनांक सबसे अधिक, उल्टा कर दो। और लाल रंग के प्रकाश के लिए अपवर्तनांक सबसे कम होता है, क्यों? क्योंकि लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है, इसलिए अपवर्तनांक सबसे कम होता है। ठीक है, ये व्युत्क्रमानुपाती होता है, उल्टे को बोलते हैं व्युत्क्रमानुपाती, यानी कि एक ज्यादा तो दूसरा कम। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य ज्यादा है सबसे, इसलिए अपवर्तनांक सबसे कम है, और बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम है, इसलिए अपवर्तनांक सबसे ज्यादा है। ये व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। ठीक है, तरंग दैर्ध्य का मान जो है वो अपवर्तनांक के व्युत्क्रमानुपाती होता है, उल्टा होता है। तो यहां देखो एक सारणी दी गई है, इस सारणी में आपको दो तीन चीजें तो रटनी ही पड़ेंगी। जैसे क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा गया है कि वायु का अपवर्तनांक कितना होता है, तो आपको लिखना है एक पॉइंट जीरो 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 थ्री। ठीक है, पानी का याद कर लीजिएगा एक पॉइंट तीन तीन। ठीक है, इसी प्रकार से कांच का याद कर लीजिएगा एक पॉइंट पांच जीरो, और हीरे का याद जरूर कीजिएगा, हीरे का कई बार पूछा गया है दो पॉइंट चार दो। ये अपवर्तनांक है। अब आप कहोगे सर हमें समझ में नहीं आया कैसे निकाला ये, ये क्या है टेबल, थोड़ा सा इसको समझते हैं। देखो बिल्कुल आपका जितना भी जो भी आपके दिमाग में क्वेश्चन है ना, उसको अपन पहले ही समझ आते हैं कि आपके दिमाग में क्वेश्चन बन सकता है कि ये क्या चीज है, सर हमें समझाओ। देखो इसको ऐसे समझिएगा, प्रकाश का वेग आप सभी जानते हो कितना होता है, इस पाठ में शुरू में आया भी था तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, प्रकाश का वेग ये होता है निर्वात में, ये निर्वात में होता है, वायु में थोड़ा सा कम हो जाएगा वेग। ठीक है, क्योंकि वायु के अंदर प्रकाश धूल के कण भी हैं, प्रकाश का वेग कम हो जाता है, क्योंकि निर्वात की अपेक्षा वायु सघन माध्यम है। निर्वात तो क्या है, विरल माध्यम, और वायु क्या है, सघन माध्यम। ठीक, अब देखिए अपन बात करें मान लीजिए कि पानी के अंदर प्रकाश का वेग कितना होता है। ठीक है, जैसे अपन बात कर रहे हैं ऊपर तो माध्यम लेंगे अपन, क्या लेंगे, देखो म्यू, म्यू इक्वल टू क्या लेते हैं अपन, ऊपर तो माध्यम ले लिया, जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया प्रकाश का वेग है तीन गुणा दस की घात आठ की वायु में ले लिया या निर्वात में ले लिया तीन गुणा दस की घात आठ मीटर। ठीक है, दूसरा माध्यम मैंने ले लिया पानी, तो पानी के अंदर जो प्रकाश का वेग है ये होता है दो पॉइंट दो पांच गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। समझिएगा ध्यान से। दूसरा क्या लिया अपन ने, पानी लिया, तो पानी लिया लिया डब्ल्यू, ठीक है, और ये, ये वायु में है तो वायु के लिए मैंने लिया ए, एयर, डब्ल्यू ए। तो यहां पर देखिए खास बात यह है कि इन दोनों का अपन भाग देंगे तो 10 की घात 8 से 10 की घात 8 तो कट जाएगा, और 3 के अंदर 2.25 का भाग दोगे ना आप, इसको आप मोबाइल में कैलकुलेटर में करके देखिएगा, यानी कि 3 में 2.25 का भाग दीजिए तो 1.33 आएगा।
ठीक है, यानी कि अपवर्तनांक कैसे आया पानी के अंदर? जब प्रकाश की किरण निर्वात से किसमें प्रवेश करती है? निर्वात से पानी में प्रवेश करती है, तो निर्वात का वेग v1, दूसरा पानी का वेग v2, इसको भाग देते हैं तभी तो आता है अपवर्तनांक म्यू। V वेग प्रकाश का वेग वायु में और v2 यानी कि प्रकाश का वेग किसमें? पानी में। पानी में प्रकाश का वेग होता है 2.25 मीटर पर गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और निर्वात में प्रकाश का वेग होता है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, तो इसका मान एक पॉइंट तीन तीन आ जाएगा। ऐसे निकाला गया है। चलिए एक एग्जांपल से और समझते हैं। कांच का जो दे रखा है वो एक पॉइंट पांच जीरो दे रखा है, ठीक है। ये कैसे आया, कैसे निकालेंगे अपन? यहां लिखेंगे म्यू, ठीक है, इज इक्वल टू प्रकाश का वेग वायु में या निर्वात में मान लीजिए तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और कांच में जो प्रकाश का वेग होता है वो दो होता है, दो गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, ठीक है। ये तो आपको याद करना पड़ेगा भाई, ठीक। पानी, पानी में कितना होता है? दो पॉइंट, सॉरी, दो गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और निर्वात में कितना होता है? तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। तो यहां पर अपन एक नीचे वाला माध्यम क्या लिया, नीचे वाला क्या लिया? कांच। कांच को अंग्रेजी में कहते हैं ग्लास, तो मैं लिखूंगा जी, क्या लिखेंगे यहां पर? जी। और दूसरा क्या है? निर्वात या वायु बोल दीजिए, वायु के अंदर भी इतना ही होता है लगभग, ठीक है। प्रकाश का वेग वायु के अंदर भी तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड ही होता है। तो मैंने लिख दिया जी ए, ए मानी एयर, ठीक है, यानी कि ग्लास के सापेक्ष हवा का जो अपवर्तनांक है उसका मान। तो प्रकाश का वेग निर्वात में तो we one, और दूसरा क्या है नीचे कांच ग्लास में वी टू, या इसको वी ए भी लिख सकते हैं एयर में, और इसको वी जी लिख सकते हैं ग्लास में, यानी कि वेग किसमें? हवा में, दूसरा वेग किसमें? कांच में। ग्लास का मतलब कांच, कांच को अंग्रेजी में ग्लास कहते हैं। अब देखो दस की घात आठ से दस की घात आठ तो कट जाएगा, और तीन में जब आप दो का भाग दोगे, आप देखिए देख सकते हो तीन में दो का भाग दोगे तो एक पॉइंट पांच आएगा, इस अपवर्तनांक का माना जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार से ये अपवर्तनांक निकाला गया है, जो कि अक्सर बच्चे इसको रटते हैं। हालांकि आपको रटना ही है इसको, एक बार तो ये वायु वाला याद कर लीजिए, पानी का याद कर लीजिए और कांच का याद कर लीजिए, ये तीन आप याद कर लीजिए। और एक चौथा इंपोर्टेंट हीरे का, हीरे का इंपोर्टेंट है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, इसको आप याद कर लीजिएगा। ऐसे क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछे गए हैं, एग्जाम्स के अंदर कई बार पूछे जाते हैं, सीधे पूछे जाते हैं, तो आपको ये निकालने की आवश्यकता नहीं है, मैंने समझाया है क्योंकि ऊपर अपने फार्मूला दे रखा है, सूत्र दे रखा है ना, वी वन और वी टू का अनुपात, जैसे हवा में वेग और वाटर पानी में वेग, इसका भाग देंगे तो अपवर्तनांक आ जाएगा। क्लियर। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो के अंदर अपवर्तन के जो नियम है, पहला नियम, ठीक है, प्रथम नियम, और अपवर्तन का जो दूसरा नियम है जिसे अपन क्या कहते हैं, स्नेल का नियम भी कहते हैं, इसको समझा, और इसी में एक पॉइंट और समझा अपन ने अपवर्तनांक का, ठीक है। इन पॉइंटों को अपन ने इस वीडियो में समझा। धन्यवाद।